Shivpur जिले में ग्राम बमोरी हाला के ग्रामीणों द्वारा विधानसभा चुनाव के बहिष्कार का ऐलान कर दिया गया है और मौके पर समझाइश देने पहुँचे प्रशासनिक अधिकारियों को उल्टे पांव लौटा दिया गया। ग्रामीणों ने अपने गाँव में दीवारों पर विकास नहीं तो वोट नहीं और चुनाव बहिष्कार का स्लोगन लिखकर विरोध जताया है। जिला प्रशासन इस स्थिति को देखकर एक्शन मोड में आया है और मौके पर अधिकारी जनपद सीईओ श्याम भटनागर और क्षेत्र की तहसीलदार गाँव वालों को समझाने के लिए पहुँचे अधिकारियों के गाँव पहुँचने पर ग्रामवासियों का गुस्सा फूट पड़ा। वहीं ग्रामीणों ने कहा कि हमारे गाँव की हालत बहुत बुरी है, स्थिति को मौके पर जाकर देखिए। वहीं अधिकारियों ने मौके पर घूम घूम कर स्थिति जाकर देखी। ग्रामीणों ने कहा है कि हम आने वाले चुनाव में वोट नहीं देंगे। वहीं अधिकारियों ने गाँव वालों को समझाया कि वोट देना आपका एक धर्म है, पर ग्रामीण लोग इस बात को नकारते नजर आए और ग्रामीणों ने अधिकारियों को खाली हाथ लौटा दिया। वहीं मौके पर ग्रामीणों ने कहा है कि हमारे गाँव में विकास के नाम पर जीरो बटा जीरो है। वहीं अगर हमारे गाँव में जो हमारे लिए काम करेगा हम उसको ही वोट देंगे, लेकिन हमें आश्वासन नहीं, विकास चाहिए। इस स्थिति को देख ग्रामीण वासियों ने कहा कि हम आने वाले विधानसभा के चुनाव में हमारे गाँव से एक भी वोट नहीं डलेगा, यह हम सभी लोगों ने लक्ष्य लिया है। बमोरी हाला गाँव के लोगों ने दीवार पर लिखकर नारा दिया कि विकास नहीं तो वोट नहीं। इसको लेकर ग्रामीण वासियों ने आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर एक मन बनाया है, वे वोट नहीं देंगे, चुनाव का बहिष्कार करेंगे। इस स्थिति को देखकर अधिकारी एक्शन मोड में आ गए हैं और इस मौके पर पहुँचे। वहीं अधिकारी मौके पर समझाने लगे तो ग्रामीण वासियों ने इसका विरोध किया और अधिकारी वहाँ से चलते नजर आए। श्योपुर एसडीएम मनोज गढ़वाल ने पूरे मामले पर कहा कि हमारी टीम ग्रामीणों से बात कर रही है और ग्रामीणों की जो भी समस्या है उसको सुना जाएगा और जो भी मुद्दे हैं उनको समझा जाएगा। श्योपुर से संवाददाता गोविंद गर्ग की रिपोर्ट।
जैसा कल संज्ञान में आया था शाम को, एक हलकावड़ा बुजुर्ग जो गाँव है उसमें बमोरी हाला में एक वॉल पेंटिंग किसी ने की है। उसमें हम लोगों ने ग्रामीणों से बात की है। हमारी टीम अभी भी ग्रामीणों से बात कर रही है इस संबंध में। जो भी उनकी समस्याएँ हैं, जो भी मुद्दे हैं, उन पर बात सुनी जाएगी और जो भी इसमें असंभव प्रयास है वो करेंगे।
मूलभूत समस्याओं से, सब समस्याओं से जूझ रहा है गाँव। पिछले पचास साल में आज तक ग्राम पंचायत के द्वारा एक गिट्टी भी यहाँ पर लगाई नहीं गई। सरपंच के पास जाते हैं तो सरपंच ये कहता गाँव वालों से कि जाओ कहीं भी जाके शिकायत कर दो, तुमने हमें क्या वोट दिए क्या, कोई बमोरी में काम नहीं होगा। और शमशान की हालत देखो, शमशान के पैसे निकलवा लिए, इतना घटिया काम किया जो छः सात दिन भी वो काम नहीं चला, पूरी दीवारें उसकी गिर गई। रपटे का काम करवाया साढ़े ग्यारह लाख रुपए का, ये एक महीना नहीं चला रपटा, पूरा रपटा ध्वस्त हो गया। बल्कि गाँव में जगह जगह गड्ढे पड़े हुए हैं, स्कूल की बिल्डिंग खराब पड़ी हुई है, हेडपम्प खराब पड़े हुए हैं, पानी की कोई व्यवस्था नहीं है। इसलिए पूरे गाँव वालों ने पूरे गाँव वालों ने मतलब ये निर्णय लिया है कि अब हमको चुनाव में वोटिंग करनी नहीं है, चुनाव का बहिष्कार करना है और ये विरोध जताना है।
आती है गाँव में खेतों का जो रास्ता है वो बिल्कुल ब्लॉक है।
रास्ता।
नाली जो हमारे यहाँ कीचड़ है खरंजे पे बहुत ज़्यादा कीचड़ होता है और बरसात में निकलने में बहुत दिक्कत आती है। शमशान घाट है जहाँ इतनी गंदगी है और इतना पानी भरा रहता है कि वहाँ किसी को दाह संस्कार करने में भी बहुत दिक्कत आती है अगर किसी ऐसी घटना हो जाती है गाँव में तो।
पानी भरा हुआ है।
इन्हीं बातों को लेकर किया।
इन्हीं बातों को लेकर हम लोगों ने
तो अभी अब जो अधिकारी आए हैं उन्होंने आश्वासन दिया क्या उससे आश्वस्त है ग्रामीण बाद में क्या सहमति बनी?
पिछले छः महीने पहले भी जनपद सीओ हमारे यहाँ आए थे, शमशान घाट देखा उन्होंने, उसमें उस टाइम भी बहुत कीचड़ था। उन्होंने दो या तीन ट्रॉली शायद गांव के इसमें शमशान घाट में ईंटें पटकाई है, बाकी उसके बाद में उन्होंने कुछ काम नहीं करवाया गांव में।
अभी भी गांव में हमारे में ये स्थिति बनी हुई है कि आठ दस लोगों का तो है ना खेतों में धान सूख रहा है रास्ता ना होने की वजह से।